सो हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम क्लास टेंथ मैथमेटिक्स का ये जो तुम्हारा चैप्टर नंबर थ्री है pair of linear equations in two variables, तो इसके जो भी क्वेश्चन तुम्हारे Board Exam 2025 में आने वाले हैं उन सभी क्वेश्चंस को तुमको टिक करवा दे रहा हूँ। अपना NCERT किताब निकाल लो, टिक कर लो, क्योंकि यही सब सारे ही क्वेश्चन तुम्हारे बोर्ड परीक्षा में छपे हुए रहेंगे। चैप्टर वन और टू की वीडियोज़ ऑलरेडी बनी हुई है, नहीं देखा हुआ होगा तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है, जाके तुम देख लेना। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं एंड बताता हूँ कि कौन कौन से क्वेश्चन तुम्हारा चैप्टर थ्री से यहाँ से आने वाला है। ठीक है, देखो सबसे पहले तो यहाँ पे ये जो तुम टेबल देख रहे हो, टेबल थ्री पॉइंट वन, इसको एकदम रट लो, क्योंकि ये हंड्रेड परसेंट गारंटीड है कि तुम्हारा पेपर यहाँ से एक से दो नंबर का क्वेश्चन यहाँ से बनने वाला है। ठीक है, अब इसको याद कैसे करना है तुमको पता ही होगा, कंडीशन याद रखना है कि अगर A one by A two not equal to B one by B two होता है तो ये इंटरसेक्टिंग लाइन्स होता है। अगर A one by A two equal to B one by B two equal to C one by C two होता है तो ये कॉन्सिडेंट लाइन्स होता है। A one by A two equal to B one by B two not equal to C one by C two होता है तो पैरेलल लाइन्स होता है। ये तुमको याद रखना है। अब इंटरसेक्टिंग लाइन्स कैसे होता है, तो इस तरह से हम लोग इंटरसेक्ट कर देते हैं। अच्छा, इसको हम एग्जैक्टली वन सॉल्यूशन भी कहते हैं, यानी यूनिक सॉल्यूशन भी कहते हैं। मतलब इसमें एक्स का एक ही वैल्यू निकलेगा और वाई का एक ही वैल्यू निकलेगा। ठीक है, ये जो कॉन्सिडेंट लाइंस होता है वो एक ही लाइन के ऊपर दूसरा लाइन लाइज हो जाता है। ये इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशंस होता है, यानी इसमें एक्स और वाई के बहुत सारे वैल्यूज निकल सकते हैं। और तीसरा पैरेलल लाइंस पता होगा कि ये एक ग्राफ जब बनाएंगे तो लाइंस इस तरह से पैरेलल हो जाएगा और इसमें कोई भी सॉल्यूशन ही नहीं निकलता है, एक्स और वाई की कोई वैल्यू फाइंड हम नहीं कर पाते हैं। ठीक है, कोई सॉल्यूशन नहीं निकलता है। तो एक तो तुमको ये याद रखना ही है। इसके साथ ही साथ दो चीज़ यहाँ पे नहीं दिया हुआ है। पहला चीज़ ये कि अगर एक भी सॉल्यूशन निकलता है ना, कम से कम एक भी सॉल्यूशन निकलता है तो वो कंसिस्टेंट होता है, मतलब कि ये दोनों कंसिस्टेंट होता है। ठीक है, ये दोनों कंसिस्टेंट होगा। और अगर एक भी सॉल्यूशन नहीं निकलता है तो वो इनकंसिस्टेंट होता है, तो ये वाला इनकंसिस्टेंट होता है। ठीक है, तो पैरेलल लाइंस जिसका सॉल्यूशन नो सॉल्यूशन होता है तो ये इनकंसिस्टेंट होता है और ये दोनों क्या होता है, कंसिस्टेंट होता है। तो ये तुमको याद रख लेना है, क्योंकि इसी के अकॉर्डिंग ही तुम्हारे पेपर में क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, अब चलो यहाँ पे मैं तुमको आगे और इसके जो क्वेश्चंस है यहाँ पे तुमको मैं बताने जा रहा हूँ। अब जैसे यहाँ पे ये क्वेश्चन तुम्हारे लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, पेपर में इस तरह का क्वेश्चन आता है। ठीक है, तो इसको ज़रूर कर लेना। ग्राफिकली तुमको फाइंड करने के लिए रहता है एक्स और वाई की वैल्यू। ठीक है, तो इसको अच्छे से समझ लेना। पूछा जाता है कंसिस्टेंट है या नहीं है, इस तरह का क्वेश्चन आता है। ठीक है, तो देखो यहाँ पे ये कंसिस्टेंट है या नहीं है कैसे पता चला, तो यहाँ पे देखो दो लाइंस जो है एक पॉइंट पे इंटरसेक्ट किया, मतलब इसका एग्जैक्टली एक सॉल्यूशन निकला, जिसको हम यूनिक सॉल्यूशन भी कहते हैं। इसका एक्स का वैल्यू सिक्स निकला, वाई का वैल्यू जीरो निकला, तो सॉल्यूशन निकल रहा है, इसलिए इसको हम कंसिस्टेंट कहेंगे। ठीक है, तो इस तरह से ही क्वेश्चन तुम्हारा एक पूछा जाता है। ग्राफिकल मेथड से एक क्वेश्चन आता है। अब जैसे इस क्वेश्चन में तुमको यहाँ पूछा है, एक बताओ ये नो सॉल्यूशन है कि यूनिक सॉल्यूशन है कि इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशंस है, वही ग्राफिकल मेथड से ही इसको बनाना है। ठीक है, यहाँ पे ग्राफिकली लिख दिया है, तो इसका भी वही फंडा है। हम यहाँ पे ग्राफ में इस तरह से पहले ग्राफ हम ड्रॉ करेंगे, यहाँ पे ग्राफ बन, जब ड्रॉ किए तो यहाँ पता चल रहा है कि ये इंटरसेक्ट किया किसी एक पॉइंट पे, ठीक है। तो ये इंटरसेक्टिंग एट अ लाइन्स होगा, ठीक है, यानी यूनिक सॉल्यूशन ये होगा। चलो एक्सरसाइज की अगर हम बात करें तो सबसे पहली चीज़ एक्सरसाइज 3.1 का क्वेश्चन नंबर वन तुम्हारे पेपर में बिल्कुल भी नहीं आने वाला है, क्योंकि कभी भी एग्जामिनेशन में वर्ड प्रॉब्लम क्वेश्चंस ग्राफ में तुमको फाइंड करने के लिए नहीं रहेगा, ठीक है। इस क्वेश्चन को हमें ग्राफिकली बनाना है और ग्राफिकली कभी भी वर्ड प्रॉब्लम में क्वेश्चन नहीं आने वाला है, ठीक है। ये क्वेश्चन तुम्हारा वन वाला नहीं आएगा, एक के दोनों ही क्वेश्चन ये तुम्हारे नहीं आएंगे। सेकेंड क्वेश्चन इसमें से आ सकता है, इसमें क्वेश्चन तुम्हारा पूछा गया है कि बताओ ये तुम्हारा इंटरसेक्ट एट ए पॉइंट है कि पैरेलल है या कोइंसिडेंट है। तो तरीका सीख लेना, A one by A two निकालेंगे, B one by B two निकालेंगे, C one by C two निकालेंगे, इन तीनों को इक्वल करके देखेंगे, देखेंगे कि अगर A one by A two not equal to B one by B two होता है तो इंटरसेक्टिंग एट ए पॉइंट होता है। अभी रूल सिखाया पैरेलल लाइंस के लिए आ, सारा सॉरी एक A one by A two equal to होता है B one by B two के, but not equal to C one by C two होता है, और कोइंसिडेंट में सारा इक्वल ही होता है, ठीक है। तो जो भी कंडीशन आएगा उसके अनुसार हम इसको लिख सकते हैं। पेपर में ये आता है, ये ज़रूर आएगा, इसको अच्छे से ज़रूर कर लेना, ठीक है। और हाँ, अगर किसी भी क्वेश्चन में तुमको प्रॉब्लम होगी, जैसे ये क्वेश्चन तुमको अभी समझ में नहीं आया, अभी मैंने फास्ट फॉरवर्ड में समझाया क्योंकि मैं तुम तो क्वेश्चन टिक करवा रहा हूँ, NCERT किताब से इसको टिक कर लोगे पेपर में आएगा, बट तुमको अगर सॉल्यूशन समझनी होगी तो इसकी वीडियोज़ ऑलरेडी बनी हुई है, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन पे मैं दे दूंगा, जाके देख लेना। ओके, चलो आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में। तो यहाँ पे भी वही फिर से क्वेश्चन पूछा है कि ये कंसिस्टेंट है या इनकंसिस्टेंट हो, पक्का ये क्वेश्चन आता ही है, जिसमें इनकंसिस्टेंट का एक ही कंडीशन है कि A one by A two, ठीक है, अभी मैंने बताया A one by A two equal to होता है B one by B two का, और नॉट इक्वल टू होता है C one by C two का। अगर ये आ जाता है तो हम समझेंगे कि वो इनकंसिस्टेंट है, बाकी दोनों कंडीशंस में वो कंसिस्टेंट होगा, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, टिक कर लेना। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। अब इस तरह का क्वेश्चन हमारे पेपर में नहीं आने वाला, फोर वाला करने का जरूरत नहीं है। हालांकि यहाँ भी ग्राफिकली ही फाइंड करने के लिए बोला गया है, तो ऊपर मैंने तुमको एग्जांपल करवा दिया है ना, वो कर लोगे तो ये भी ऑटोमेटिकली हो जाएगा, क्योंकि यहाँ भी वही है, सॉल्यूशन ही हम सॉल्यूशन हमें ग्राफिकली फाइंड करनी है, फिर बताना है कंसिस्टेंट है या इनकंसिस्टेंट है, ठीक है। तो अगर ग्राफ पैरेलल बन गया तो वो इनकंसिस्टेंट होगा, बाकी अगर इंटरसेक्ट हुआ या एक ही लाइन के ऊपर दूसरा लाइन बन गया तो वो कंसिस्टेंट होगा, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो हालांकि इंपॉर्टेंट है, बट इस तरह क्वेश्चन मैंने ऊपर ही करवा दिए थे, इसलिए मैंने कहा इसको करने की ज़रूरत नहीं है। बाकी फाइव नंबर तुम्हारा बिल्कुल भी नहीं आने वाला है, सिक्स नंबर वाला भी नहीं आने वाला है, और सेवन नंबर कर लेना, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये पेपर में दे सकता है तुम्हारा, ये सेवन नंबर इंपॉर्टेंट है। तो बस यही है तुम्हारा क्वेश्चन पहला वाला एक्सरसाइज में। सेकेंड वाले एक्सरसाइज में तुम्हारा यहाँ पे सब्सटीट्यूशन मेथड से सॉल्यूशन फाइंड करने के लिए दिया हुआ है। अब एग्जामिनेशंस में ना कभी भी ये नहीं रहता है कि सब्सटीट्यूशन मेथड से सॉल्व करो या एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करो। हाँ, ग्राफिकल मेथड से बोलता है कि ग्राफिकली सॉल्व करो, लेकिन सब्सटीट्यूशन या एलिमिनेशन ये नहीं बोलता है कि इन दोनों में से कोई एक मेथड से सॉल्व करो। एक और मेथड था बाई क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड, जो कि वो अब तुमको पढ़ना नहीं है, तो ये चलो अच्छी चीज़ की गई है कि वो अब तुमको पढ़ना नहीं है, दो ही मेथड पढ़ने हैं। तो इधर कुछ भी करने का तुमको ज़रूरत नहीं है, दोनों में से एक मेथड सीख के जाओ, हालांकि सीख के दोनों ही जाओ, ठीक है। बट एलिमिनेशन मेथड ज़्यादा ईजी है, उसी मेथड से बनाना, ठीक है। इसको करने की ज़रूरत नहीं है, ये सब ये सब पेपर में तुम्हारा नहीं आएगा, ठीक है ना, ये सब क्वेश्चन नहीं आएंगे। पेपर में कौन सा क्वेश्चन आएगा ये तुमको बताता हूँ। जैसे ये रूट वाला क्वेश्चन आएगा, ठीक है, लेकिन क्वेश्चन देख लेना, ये हाई चांसेस है कभी नहीं क्वेश्चन में तुम्हारा बोलेगा कि सब्सटीट्यूशन मेथड से ही फाइंड करो। ये तुम एलिमिनेशन मेथड से भी बना सकते हो, अगर एग्जामिनेशन में नहीं आता है कि सब्सटीट्यूशन मेथड से ही बनाना है तब, और अगर लिख देता है तो उसी मेथड से भाई बनाना है, इसीलिए एक बार बस सीख लेना, ठीक है। तो यहाँ पे तुम्हारा ये क्वेश्चन नंबर जो फाइव है ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको एक बार कर लेना। बाकी और ये सब अगर बनाना चाहते हो बना लेना, बट उतने इंपॉर्टेंट नहीं है, बस फाइव वाला ही थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। आ, अगर हम वर्ड प्रॉब्लम क्वेश्चंस की बात करें तो वर्ड प्रॉब्लम क्वेश्चंस हैं जिसमें कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तुम्हारा इसमें बनता है। जैसे एक तो तुम्हारा ये क्वेश्चन नंबर फोर है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरह का पेपर में आता है। एंड ये क्वेश्चन तुम्हारा ये फाइव मार्क्स में भी पूछा जा सकता है, ठीक है, लॉन्ग में भी आ सकता है, तो इसको अच्छे से ज़रूर करके जाना, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। इसके बाद शॉर्ट के लिए ये वाला क्वेश्चन कर लेना, ये दोनों, ठीक है, टू मार्क्स में अगर आना रहेगा तो यहाँ से ये क्वेश्चन आएगा। तो यहाँ से ये एक दो क्वेश्चन और ये फोर नंबर ये इंपॉर्टेंट है, बाकी ये नहीं आएगा। ये आता भी है तो ये एमसीक्यू में आता है, ठीक है ना, ये टू मार्क्स में कभी नहीं आता है, तो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है ये, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है, ये भी उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। इसके बाद ये क्वेश्चन एज वाला कभी कभी पूछ देता है तो इसको कर लेना, ठीक है, एक बार एज वाला क्वेश्चन आता है। चलो आगे आते हैं, ये तुम्हारा एलिमिनेशन मेथड आ गया है, तो इस तरह का रेशियो वाला क्वेश्चन नहीं आता है, ठीक है, ये एग्जांपल करने की तुमको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चलो आगे बढ़ते हैं। हाँ, ये वाला जो तुम्हारा क्वेश्चन है एग्जाम्पल नंबर टेन, तो ये sum of the digit of a two digit number करके क्वेश्चन आता है, रिवर्सिंग द डिजिट्स वाला, तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको बिल्कुल भी मत छोड़ना, पेपर में ये तुम्हारा छपा हुआ रहता है, ठीक है, इस तरह के क्वेश्चन की तैयारी करनी है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं एक्सरसाइज थ्री पॉइंट थ्री में। तो यहाँ पर भी देखो, यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चन है, बट इसमें से अगर कोई क्वेश्चन एक इंपॉर्टेंट अगर मैं कहूँ तो देखो लगभग लगभग सारे क्वेश्चन का बनाने का तरीका एक ही होगा, ये थोड़ा सा अलग है, तो इसको एक बार बना लेना। बाकी जैसे मैंने कहा कि एलिमिनेशन मेथड, सब्सटीट्यूशन मेथड दोनों सीख कर जाना, अगर उसमें से कोई भी क्वेश्चन आएगा तो तुम इजीली कर लोगे, ठीक है। बस सीख कर जाना कि कैसे हमें एलिमिनेशन मेथड से हम सॉल्व करते हैं, सब्सटीट्यूशन मेथड से कैसे सॉल्व करते हैं। नहीं आएगा तो कमेंट कर देना, ऑलरेडी हमने समझाया हुआ है, लिंक तुमको डिस्क्रिप्शन पे मैं दे दूँगा, ठीक है। हालांकि सारे सॉल्यूशन करवाया हुआ है, मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन पे लिंक, NCERT का क्वेश्चन मैंने करवाए हुए है। इसके बाद जो सेकंड क्वेश्चन तुम्हारा ये वर्ड प्रॉब्लम टाइप में क्वेश्चन दिया हुआ है, तो ये करने का ज़रूरत नहीं है, एज वाला क्वेश्चन आता है, इसको करना है। ये भी तुम्हारा sum of the digit of a two digit number वाला क्वेश्चन है, ये दोनों आता है, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट है ये दोनों, ये दोनों करना है।
एंड यहाँ से फिर ये दोनों कर लेना, ठीक है, दोनों इंपॉर्टेंट है। ये बैंक वाला भी क्वेश्चन कभी कभी देता है और ये लैंडिंग लाइब्रेरी वाला भी देता है। तो बस इतने क्वेश्चन है। एंड एक चीज़ मैं तुमको बताऊँ तो इसमें से कुछ एक्स्ट्रा करने की भी तुमको और ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि NCERT के ही क्वेश्चन तुम्हारा बोर्ड परीक्षा में इस चैप्टर से रहते हैं, इस चैप्टर से NCERT से ही रहते हैं, ठीक है, तुमको ये पता होना चाहिए। एंड कुछ बेसिक नॉलेज के लिए तुमको यहाँ मैं बताऊँ तो लीनियर इक्वेशन के जो सॉल्यूशंस होते हैं इसको हम दो मेथड से फाइंड करते हैं, एक ग्राफिकल मेथड जो कि मैंने तुमको बताया था, एक एल्जेब्रिक मेथड। एल्जेब्रिक में भी दो मेथड से तुमको फाइंड करने के लिए सीखना है, एक सब्स्टिट्यूशन मेथड और दूसरा एलिमिनेशन मेथड, ठीक है। ये एज ए नॉलेज मैंने तुमको बता दिया है, बाकी ये सब ऑलरेडी हमने तुमको बताया हुआ है ये क्या होता है। तो बस यही सब है, यही सब क्वेश्चन तुम्हारे पेपर में आएंगे। सारा ये चैप्टर जो है हमने कंप्लीट करवा दिया, NCERT से ठीक करवा दिया है। चैप्टर वन और टू की वीडियो अगर देखनी होगी कि इसमें से कौन कौन से NCERT से क्वेश्चन आएंगे तो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन पे है, जाके देख लेना। और आगे के चैप्टर के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you, bye bye.